हेलो बच्चों, you are watching Jee Neetology with Mahfooz sir. बच्चों, today we'll discuss about the differences between law of dominance, incomplete dominance and codominance. बच्चों, इससे पहले भी मैं law of dominance that is monohybrid cross, इसको बहुत डिटेल में डिस्कस करके आया हूं। अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको भी जाके देख सकते हैं। वहां पे मैंने law of dominance को बिल्कुल डिटेल्स में डिस्कस किया है। तो आज हम इनके बारे में सीखने वाले हैं बच्चों, क्या इनमें डिफरेंसेस क्या होते हैं और वो डिफरेंस क्यों आते हैं। ठीक है, तो लेट्स अबाउट द डिस्कशन। सबसे पहले बेटा law of dominance में क्या करा था, मेंडल भैया ने कुछ प्लांट्स को ग्रो कराया जिसको उन्होंने कहा बेटा पेरेंटल जनरेशन। क्या कहा था उन्होंने? This one is the parental generation. उन्होंने कुछ प्लांट्स लिए और प्लांट्स को ग्रो कराने के बाद उनके बीच में क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन कराया किसी एक कैरेक्टर के बीच में। और बेटा वो कैरेक्टर उन्होंने क्या लिया था, वो कैरेक्टर लिया था उन्होंने हाइट का। अब सबसे पहले बेटा law of dominance में क्या करा था, मेंडल भैया ने कुछ प्लांट्स को ग्रो कराया जिसको उन्होंने कहा बेटा पेरेंटल जनरेशन। क्या कहा था उन्होंने? This one is the parental generation. उन्होंने कुछ प्लांट्स लिए और प्लांट्स को ग्रो कराने के बाद उनके बीच में क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन कराया किसी एक कैरेक्टर के बीच में। और बेटा वो कैरेक्टर उन्होंने क्या लिया था, वो कैरेक्टर लिया था उन्होंने हाइट का। अब हाइट का कैरेक्टर बेटा दो तरह का हो सकता है, या तो टॉल होगा कोई भी या फिर ड्वार्फ होगा। तो बेटा टॉल को उन्होंने रिप्रेजेंट किया capital T and capital T से, ड्वार्फ को रिप्रेजेंट किया small T and small T से। अब इनके बीच में हमें कराना है क्रॉस, तो क्रॉस कराने के लिए बेटा पहले हमें क्या बनाना पड़ेंगे, पहले गैमीट बनाना पड़ेंगे। तो बेटा जब हमारे पास होमोजाइगस कंडीशन होती है, जब हम होमोजाइगस का मतलब होता है बेटा जब कोई भी individual organism same type of alleles से मिलकर बना हुआ होता है, same type of gamete present होते हैं, तो उसको कहते हैं होमोजाइगस या होमोगैमीट। ठीक है, जैसे कि capital T and capital T दोनों सिमिलर हैं, ऐसे ही स्मॉल टी और स्मॉल टी दोनों सिमिलर हैं। तो बेटा इनके जो गैमीट बनेंगे वो एक ही तरह के बनेंगे, चाहे ये वाला गैमीट जाए चाहे ये वाला जाए, लेकिन होगा दोनों स्मॉल टी ही। तो बेटा इसके हमने क्या बना लिया, गैमीट बना लिया, राइट।
तो अब ये गैमेट बेटा कैसे बनेगा, यहां हम कराते हैं मियोसिस डिवीजन, राइट। अब गैमीट कर बना के हम क्या करेंगे बेटा, क्रॉस कराएंगे। तो क्रॉस जब इनके बीच में कराएंगे तो यहाँ पे जब इन्होंने क्रॉस कराया तो इन्हें एक बहुत ही वंडरफुल रिजल्ट देखने को मिला। क्या मिला बेटा, इससे जब इन्होंने क्रॉस कराया तो सारे के सारे प्लांट्स इन्हें कैसे दिखे बेटा, सारे के सारे प्लांट्स इन्हें टॉल दिखाई दिए। अब मेंडल भैया का दिमाग खिसक गया, हाउ इज दिस पॉसिबल। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हम इसके बीच में सेल्फ क्रॉस कराते हैं। लेकिन जब उन्होंने पेरेंटल जनरेशन से जो प्लांट्स बनाए तो बेटा उसको उन्होंने नाम दिया एफ वन जनरेशन। क्या नाम दिया बेटा, एफ वन जनरेशन। अब इन्होंने एफ वन जनरेशन के बीच में क्या करा दिया बेटा, सेल्फ क्रॉस करा दिया। एफ वन जनरेशन के बीच में self cross, that is F one का क्रॉस एफ वन के साथ, it is known as self cross. जब इन्होंने ये कराया तो क्या देखने को मिला भाई, इसके भी दो गैमेट बनेंगे। क्यों बनेंगे, रीजन है उसका, क्योंकि ये क्या है बेटा, हेट्रोजाइगस, और ये क्या था, होमोजाइगस। तो होमोजाइगस का सिमिलर गैमेट, लेकिन हेट्रोजाइगस के दो अलग-अलग गैमेट, क्योंकि दोनों कैसे होते हैं, अलग होते हैं बेटा। Capital T this gamete, small T this gamete, ऐसे ही यहाँ पे भी बनेंगे। अब हुआ क्या बेटा, जब ये कैपिटल टी इस कैपिटल टी के साथ जाएगा तो क्या बनाएगा बेटा, capital T and capital T. ये कैपिटल टी इसके साथ जाएगा तो क्या बनाएगा बेटा, कैपिटल टी और स्मॉल टी। ये स्मॉल टी इसके साथ जाएगा बेटा तो क्या बनाएगा, कैपिटल टी स्मॉल टी। और ये स्मॉल टी इस स्मॉल टी के साथ जाएगा बेटा तो क्या बनाएगा, small T and small T. इस कंडीशन में इन्हें एक नई जनरेशन देखने को मिली बेटा, जिसको इन्होंने नाम दिया एफ टू जनरेशन। क्या कहा बेटा इन्होंने, एफ टू जनरेशन, राइट। और ये हमारे बने गैमीट, और कैसे बनाए बेटा हमने, मियोसिस डिवीजन कराने के बाद, ठीक है। तो एफ टू जनरेशन में इन्होंने देखा कि यहाँ पे कुछ प्लांट्स हमारे बन रहे हैं टॉल, जबकि कुछ बन रहे हैं डॉर्फ। जो टॉल प्लांट्स थे उनका जो नंबर था वो लगभग लगभग थ्री फोर्थ प्लांट हमारे टॉल थे एंड वन फोर्थ प्लांट हमारे डॉर्फ थे। लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि ये टॉल है तो इसका जीनोटाइप क्या होगा, तो उसका इन्होंने जीनोटाइप भी निकाल लिया बेटा। अब ये जीनोटाइप देखने के लिए आपको मेरी लास्ट वीडियो में जाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मैंने वहां डिटेल डिस्कस किया है।
फिलहाल इसका फिनोटाइप क्या आया बेटा, फिनोटाइप इसका देखने को मिला हमें यहाँ पे, क्योंकि एक दो तीन, तीन प्लांट्स हमारे कैसे हैं बेटा, टॉल, ये भी टॉल, ये भी टॉल और ये भी टॉल। बेटा this is pure tall, these are impure tall and this is small T small T, this is pure dwarf. तो बेटा यहाँ क्या हुआ, तीन प्लांट्स हमारे कैसे आ गए, टॉल, और एक प्लांट्स बेटा हमारा कैसा आ गया, ड्वार्फ। तो बेटा ये तो एक्सटर्नली हमें देखने को मिला। तो जो मॉर्फोलॉजिकली हम किसी भी चीज के कैरेक्टर को देख सकते हैं उसको हम फिनोटिपिक कैरेक्टर कहते हैं और उस रेशियो को फिनोटिपिक रेशियो। तो बेटा जो फिनोटिपिक रेशियो आया वो कितना आया, थ्री इज टू वन। ऐसे ही अगर जीनोटिपिक की बात करें तो एक हमारा प्योर टॉल है, दो हमारे इम्प्योर टॉल हैं जो कि हेट्रोजाइगस हैं, और ये हमारे होमोजाइगस है। जो प्योर टॉल वाला है बेटा ये कैसा होगा, this is homozygous and these are heterozygous and this one is, this one is pure dwarf means homozygous condition, right. तो यहाँ पे एक और एक और एक, दो और एक, तो बेटा वन टू वन, इसका जो रेशियो आया वो कितना आया, वन टू वन। तो फाइनली डोमिनेंसी क्या है, डोमिनेंसी ये हुई बेटा कि यहाँ पे एफ वन जनरेशन में सारे के सारे कैरेक्टर किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, किसी एक पेरेंट से सिमिलैरिटीज रख रहे हैं। इसी को उन्होंने नाम दिया लॉ ऑफ डोमिनेंस। उन्होंने कहा कि जब हम किसी भी एक कैरेक्टर के बीच में क्रॉस कराते हैं तो वहां पे जो एफ वन जनरेशन आती है, एफ वन जनरेशन वो किसी एक पेरेंट से ही सिमिलैरिटीज रखती है। अब वो किससे सिमिलैरिटीज रखती है बेटा, जिस पेरेंट्स के कैरेक्टर डोमिनेंट होते हैं वो दूसरे पेरेंट के कैरेक्टर को सप्रेस कर देते हैं और इसी को कहते हैं डोमिनेंसी। तो बेटा यहाँ पे जो टॉल प्लांट है इसके कैरेक्टर कैसे हैं, डोमिनेंट हैं, इसीलिए इसने ड्वार्फ प्लांट के कैरेक्टर को सप्रेस कर दिया और खुद एफ वन जनरेशन में अपीयर हो गया, एक्सप्रेस हो गया। तो लॉ ऑफ डोमिनेंसी मींस कि जो डोमिनेंट कैरेक्टर हैं वो अपने आप को एक्सप्रेस करेंगे, लेकिन जो दूसरे कैरेक्टर हैं जिन्हें बेटा हम रिसेसिव कैरेक्टर के नाम से जानते हैं वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं इन एफ वन जनरेशन, राइट। इसी को उन्होंने कहा लॉ ऑफ डोमिनेंस। क्लियर?
अब आते हैं हम यहाँ पे F2 पे। बेटा F2 पे क्या हुआ? F2 पे ये हुआ कि जब उन्होंने F2 का क्रॉस कराया तो उन्होंने कहा हाउ इज दिस पॉसिबल कि जो कैरेक्टर F1 में नहीं थे वो F2 में कैसे आ गए। तो फिर बेटा उन्होंने दूसरा कंक्लूजन निकाला जिसको उन्होंने नाम दिया लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। इसमें उन्होंने क्या कहा कि at the time of gametogenesis, जब गैम-, किसी भी इंडिविजुअल के बीच में गैमीट का फॉर्मेशन होता है तब वहां पे गैमीटोजेनेसिस के टाइम पे गैमीट के पास ये कैपेसिटी होती है, मतलब हर एक जीन के पास ये कैपेसिटी होती है कि वो कहीं भी जा सकता है, ये उसकी मर्जी है, मतलब रैंडमली सेग्रीगेशन, ये एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। बेटा देखो यहाँ पे कैपिटल टी स्मॉल टी साथ में थे, लेकिन जब गैमेटोजेनेसिस हो रहा है तो ये दोनों जीन्स एक दूसरे से अलग हो गए, सेग्रीगेट हो गए, ठीक है। इसी को कहा उन्होंने लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। और इस लॉ ऑफ सेग्रीगेशन की वजह से ही उन्होंने कहा कि भाई यहाँ पे 50-50% चांसेस रहते हैं। कितने बेटा? There are 50-50% chance to move any other. Her gamete के पास 50% चांस है कि वो कहीं भी जा सकता है। क्लियर है? तो यही रीजन हुआ कि यहाँ पे आपको क्या देखने को मिला बेटा, कैपिटल टी और कैपिटल टी, इस कैपिटल टी और स्मॉल टी, क्योंकि इस कैपिटल टी का मन था ये इधर भी जा सकता था और इधर भी जा सकता था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सेग्रीगेशन हो गया किसका, गैमेट का, और इसी को मेंडल भैया ने कहा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, राइट। तो बेटा यहाँ पे था डोमिनेंसी कि जब एफ वन जनरेशन किसी एक पेरेंट से सिमिलैरिटीज रखती है उसे कहते हैं हम लॉ ऑफ डोमिनेंस। अब हम बात करते हैं बेटा इनकम्प्लीट डोमिनेंस की। इनकम्प्लीट डोमिनेंस में क्या हुआ, मेंडल भैया ने कुछ एक कैरेक्टर्स को लिया और वो कैरेक्टर्स थे बेटा हमारे कलर के कैरेक्टर, जैसे कि रेड एंड व्हाइट। अब ये लिया किसमें था बेटा, ये लिया था इन्होंने मिराबिलिस जलापा, एक प्लांट होता है हमारे पास मिराबिलिस जलापा, ठीक है। सेकेंड इन्होंने एक प्लांट लिया बेटा स्नैपड्रैगन, जिसको हम डॉग फ्लावर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये कुछ एक प्लांट्स लिए जिसपे इन्होंने क्रॉस कराया, और क्रॉस किसके बीच में कराया बेटा, a single pair of character के बीच में, मतलब मोनोहाइब्रिड क्रॉस कराया, राइट। तो ये क्रॉस उन्होंने दो कलर, दो करेक्टर पे लिया, एक तो रेड लिया मेल, एक व्हाइट लिया फीमेल। बेटा रेड कलर को इन्होंने किससे शो किया, किससे रिप्रेजेंट किया, कैपिटल आर और कैपिटल आर से, और व्हाइट को स्मॉल आर और स्मॉल आर से। बेटा सेम प्रोसेस जो हमने यहाँ पे की वही हमें यहाँ करनी है कि इसको क्या नाम दिया इन्होंने बेटा, this is the parental जनरेशन, यस और नो? एंड पेरेंटल जनरेशन, फिर इन्होंने क्या कराया बेटा इसमें? मियोसिस। क्यों? क्योंकि हमें कराना है इसमें क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन। मियोसिस कराने के बाद इन्होंने इसके बीच में क्या करा दिया बेटा? क्रॉस करा दिया। क्या करा दिया? क्रॉस। जब क्रॉस कराया तो ये बहुत ही वंडरफुल एक रिजल्ट इन्हें देखने को मिला। वो ये था कि जो एफ वन जनरेशन आई, क्या बेटा? F one generation, F one generation में जितने भी प्लांट्स बने, हंड्रेड के hundred percent of plants will not show any similarities with any of the parents. किस कोई भी प्लांट किसी भी पेरेंट से सिमिलैरिटीज शो नहीं कर रहा था। जबकि law of dominance में अभी हम देख के आए थे कि जब हम किसी भी दो या किसी भी एक करेक्टर के बीच में क्रॉस कराते हैं तो वहां पे जो एफ वन जनरेशन होती है वो किसी एक पेरेंट से सिमिलैरिटीज रखती है। लेकिन यहाँ पे बेटा ऐसा नहीं है, ना तो ये प्लांट्स अपने रेड वाले फ्लावर से, रेड वाले प्लांट से सिमिलैरिटीज रख रहे हैं और ना व्हाइट वाले से, बल्कि एक नया करेक्टर डेवलप हो रहा है जिसको हमने कहा बेटा पिंक। ना तो ये रेड है और ना ये व्हाइट है। कैसे हैं बेटा? ये बीच के हैं, hybrid बना। ये क्या बना? hybrid, जिसको हमने क्या कहा? पिंक। ठीक है, ये पिंक कलर के थे, ना तो रेड बने ना व्हाइट बने, कैसे बन गए? पिंक। अब यहां पे बात करते हैं, इन्होंने कहा how is this possible? भाई law of dominance mono hybrid cross inheritance of one gene पूरी हम स्टडी कराए, कहीं हमने ऐसा नहीं देखा, तो यहां ऐसा क्यों हो रहा है भाई? इसका एक रीजन है, वो रीजन मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन पहले इन तीनों में डिफरेंस से समझ लें कि आखिर तीनों में डिफरेंस क्या आते हैं बेटा। फिर इन्होंने क्या करा, इसके बीच में जो एफ वन जनरेशन थी, जैसे कि मोनो law of dominance में इन्होंने क्या कराया, सेल्फ क्रॉस, ठीक वैसे ही सेल्फ क्रॉस इन्होंने यहां भी कराया। कैपिटल आर और कैपिटल आर के बीच, सॉरी कैपिटल आर और स्मॉल आर के बीच में इन्होंने सेल्फ क्रॉस करा दिया, right. This one is the F one का क्रॉस एफ वन के साथ करा दिया और इसको इन्होंने कहा बेटा सेल्फ क्रॉस। तो जब इनके बीच में क्रॉस कराया तो सेम कैपिटल आर और स्मॉल आर दो अलग हेट्रोजाइगस कंडीशन है बेटा, और अगर हेट्रोजाइगस कंडीशन है तो बेटा दो अलग अलग गैमेट बनेंगे, capital R small R, capital R small R, इनके गैमेट। बेटा अब ये कैपिटल आर इस कैपिटल आर के साथ जाएगा तो क्या बनाएगा, capital R and capital R. ये कैपिटल आर की मर्जी है क्योंकि इस लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को फॉलो करेगा भाई, तो ये कैपिटल आर का मन है कि ये यहाँ ना जाके यहाँ भी तो जा सकता है। तो बेटा जब ये कैपिटल आर इस कैपिटल आर इस, इस स्मॉल आर के साथ जाएगा तो कंडीशन कुछ ये बनेगी कि कैपिटल आर और स्मॉल आर। अब हो सकता है ये कैपिटल आर जाए ही ना, ये वाला चला जाए, तो ये स्मॉल आर इस कैपिटल आर के साथ जाएगा तो condition again capital R and small R, and this small R will goes to the this small R, then the condition will form small R and small R. यहाँ पे इन्हें बड़ा अमेजिंग रिजल्ट देखने को मिला, वो ये था कि एफ वन जनरेशन जो थी वो लॉ ऑफ डोमिनेंस को फॉलो नहीं कर रही थी, जबकि F two generation law of dominance को फॉलो कर रही थी। क्यों कह रहा हूं मैं इतनी बात, रीजन देखो बेटा, ये प्योर रेड बने, ये पिंक बने और ये प्योर व्हाइट बने, क्योंकि capital R capital R is responsible for pure red, capital R small R कैसे हैं बेटा हमारे, पिंक, ठीक है, तो ये हमारे कैसे बने, pink, and these are pure white because small R and small R present, right. अब हम क्या देखते हैं बेटा, इसका अगर हम फिनोटिपिक रेशियो निकालें तो क्या होगा। फिनोटिपिक रेशियो की बात कर रहा हूं बेटा मैं, मतलब एक्सटर्नली ये आपको कैसे दिखाई दे रहे हैं बेटा। अगर फिनोटाइप की बात करें तो एक फ्लावर हमें प्योर रेड दिखाई दे रहा है, दो फ्लावर हमें पिंक दिखाई दे रहे हैं और एक फ्लावर हमें प्योर व्हाइट दिखाई दे रहा है। इसका मतलब इसका फिनोटाइप क्या हो गया बेटा, इसका फिनोटाइप हुआ one is to two is to one, ठीक है, this is the phenotypic ratio. अगर हम जीनोटिपिक रेशियो की बात करें बेटा तो जीनोटिपिक क्या होगा, देखो जो जेनेटिकली हमें दिखाई देगा, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन क्या होगा उसका, this is known as genotypic ratio. बेटा जीनोटिपिक की बात करें, देखो this is pure red, this is pink and this is pure white, तो इसका ये जीनोटिपिक रेशियो भी क्या होगा बेटा, one is to two is to one. मतलब, मतलब ये कि जब हम इनकम्प्लीट डोमिनेंस कराते हैं तो वहां पे फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो दोनों कैसा होगा बेटा, दोनों सेम आता है। जबकि लॉ ऑफ डोमिनेंस में फिनोटिपिक एंड जीनोटिपिक रेशियो दोनों डिफरेंट था। फिनोटिपिक रेशियो बेटा three is to one and genotypic ratio बेटा one is to two is to वन, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा डिफरेंस तो यही आ गया कि अगर हम इनकम्प्लीट डोमिनेंस की बात करते हैं तो इसका फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो दोनों सेम रहता है, वहां पे कोई भी ब्लेंडिंग नहीं आती है, लेकिन law of dominance में ये सेम नहीं रहता, ठीक है। अब हम बात करते हैं भाई Codominance की। Codominance का मतलब क्या होता है? Codominance क्या कहता है बेटा? देखो law of dominance में हमने देखा कि जो एफ वन जनरेशन है वो किसी एक पेरेंट से सिमिलैरिटीज शो कर रही है, राइट। Incomplete डोमिनेंस में हमने देखा कि जो एफ वन जनरेशन है वो किसी भी पेरेंट से सिमिलैरिटीज शो नहीं कर रही है, बल्कि उनके बीच का कोई कैरेक्टर बनके आ रहा है। बट Codominance में क्या होता है कि ये ना तो एफ वन को शो करती है और ना कोई बीच का कैरेक्टर बनाती है। बेटा ये दोनों कैरेक्टर, दोनों जीन्स अपना अपना इफेक्ट शो करते हैं। कैसे करते हैं सुनो बेटा, हमने Codominance में क्या लिया, एक ब्लैक कलर का कैरेक्टर लिया, एक प्लांट लिया ब्लैक कलर, ठीक है, दूसरा लिया हमने white colour, this is male, this is female, right. तो ब्लैक कलर को बेटा हमने रिप्रेजेंट किया R one and R one से, व्हाइट कलर को हमने रिप्रेजेंट किया R two and R two से। बेटा इनके अब हम क्या करेंगे, गैमेट बनाएंगे, और ये क्या होगी बेटा हमारे पास, this is the parental generation, this one is parental generation, right. And ये हमने क्या बना लिया बेटा, गैमेट, किसकी हेल्प से बेटा, मियोसिस डिवीजन से। अब इनके बीच में हम जब क्रॉस कराते हैं, जब हम इनके बीच में क्रॉस कराएंगे तो बेटा एक बड़ा ही वंडरफुल रिजल्ट देखने को मिलेगा। और रिजल्ट ये होगा, जो एफ वन जनरेशन आएगी, this one is the F one generation. R one का क्रॉस आर टू से कराओगे तो भाई आर वन और आर टू का फॉर्मेशन होगा। ये एफ वन जनरेशन ना तो ब्लैक थी ना ही वाइट थी और ना इनके बीच की थी, बल्कि ये दोनों अपना अपना पूरा इफेक्ट शो कर रहे थे। भाई इसको हम कहते हैं रोम कलर। क्या कहते हैं? रोम कलर। रोम कलर क्या होता है बेटा, जहां ब्लैक एंड व्हाइट दोनों अपना अपना इफेक्ट शो करते हैं, that is known as rome, right. मतलब when two characters show their effect In presence of any of the character then this is the condition of codominance. यहां वो किसी को भी फॉलो नहीं करेगा बल्कि अपना कैरेक्टर अपने आप शो करेगा, ना तो इनकम्प्लीट की तरह बीच का कैरेक्टर बनाएगा और ना कंप्लीट डोमिनेंस की तरह पूरा किसी एक पेरेंट से सिमिलैरिटीज रखेगा। ठीक है, तो ये अपने अपने कैरेक्टर को शो करते हैं। अब इन्होंने कहा चलो कोई बात नहीं, इसका इन्होंने एफ वन का सेल्फ क्रॉस करा दिया बिल्कुल इन्हीं की तरह, जैसे कंप्लीट डोमिनेंस में कराया, इनकम्प्लीट में कराया, ऐसे ही Codominance में कराया। किसका बेटा, एफ वन का क्रॉस एफ वन के साथ, तो इसको हम कहते हैं बेटा सेल्फ क्रॉस। ठीक है, this one is known as self cross. अब यहां पे बेटा अगर हम बात करें तो देखें R one and R two, R one and R two, R one and R two. बेटा जैसे हमने यहाँ इनके गैमेट बनाए थे ऐसे ही यहाँ इनके भी गैमेट बनेंगे, और इनके गैमेट क्या होंगे बेटा, आर वन अलग होगा, are to अलग होगा, इसका भी आर वन अलग होगा और इसका भी are to अलग होगा, राइट। तो जब हो सकता है, अब वही लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को तो फॉलो करेंगे ना, तो गैमेट क्या करेंगे, इधर उधर मूव कर जाएंगे, जहां इनका मन करेगा वहां जाएंगे, because there are fifty percent chances to segregate with any other gamete. Her gamete के पास ये चांस होते हैं, हर जीन्स के पास ये चांस होता है at the time of gametogenesis कि वो कहीं भी जा सकता है, राइट। तो इसीलिए ये भी मूव कर जाएंगे। तो बेटा ये आर वन जब इस आर वन से क्रॉस करेगा तो क्या बनेगा, R one and R one. ये आर वन इस are to से क्रॉस करेगा तो R one and R two, और ये are to इस आर वन से करेगा तो R one and R two, and this R two cross with this R two, then the condition R two and R two, right. तो इस कंडीशन में बेटा हमारे पास इन्हें एफ टू जनरेशन में क्या देखने को मिला, this one is the F two generation. F two generation में बेटा इन्हें देखने को मिला कि यहाँ पे कुछ फ्लावर जो है वो प्योर ब्लैक थे, या मैं पहले बात करूं फिनोटिपिक की तो इन्हें देखने को मिला बेटा फिनोटिपिक में भी प्योर फ्लावर जो थे, जो, अ, प्योर ब्लैक फ्लावर थे वो कितने थे, वन, और जो रोम कलर के फ्लावर थे वो कितने थे, टू, और जो प्योर व्हाइट थे वो कितने थे, वन। तो इस कंडीशन में इन्होंने इसका फिनोटिपिक रेशियो निकाला बेटा, वो क्या आया, one is to two is to one. अगर हम जीनोटिपिक की बात करें तो जीनोटिपिक रेशियो क्या होगा बेटा, Pure black is 1, Rome is 2 and pure white is again 1. तो the condition is the 1 is to 2 is to 1, मतलब फिनोटाइप और जीनोटाइप इन दोनों का कैसा है बेटा, एफ टू जनरेशन में फिनोटाइप और जीनोटाइप दोनों सेम है। यस और नो? बेटा यहाँ पे अगर हम बात करें तो देखो हुआ क्या, हुआ ये कि अब समझ ही नहीं आया कि भाई क्रॉस तो यहां भी मोनो hybrid कराया, यहां भी मोनो hybrid कराया, यहां भी मोनो hybrid कराया, हमने एक ही कैरेक्टर तो पकड़ा, तो ये एक पेरेंट से सिमिलैरिटीज क्यों रख रहे हैं, ये किसी भी पेरेंट से सिमिलैरिटीज क्यों नहीं रख रहे हैं, और ये अपना अपना इफेक्ट शो क्यों कर रहे हैं। इसका रीजन क्या होता है बेटा? इसका रीजन होता है कि हर एक जीन्स की दो कॉपीज होती हैं। कितनी कॉपीज बेटा? दो कॉपीज। अच्छा, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर मैं आपको उसका एक्सप्लेनेशन देता हूं कि तो बेटा अब हम समझते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है कि ये डोमिनेंस, ये incomplete डोमिनेंस एंड ये Codominance है। तो बेटा इसके लिए जैसे कि हम सभी को पता है कि जितने भी डिप्लॉइड organisms होते हैं, ठीक है, हर एक डिप्लॉइड organism में, डिप्लॉइड organism मतलब टू एन, राइट बेटा यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन कैरी करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है बेटा वो कौन होता है? जीन। क्या बेटा? जीन। और अगर डिप्लॉइड organism है तो हर एक जीन की दो कॉपीज प्रेजेंट होती हैं हर एक organism में। जैसे कि बेटा हम बात करें capital T capital T, small T small T and capital T small T. बेटा ये क्या है हमारे पास? These are two copies. बेटा these are the condition of homozygous, this is the homozygous and this is the condition of heterozygous, right? तो ये हमारे सिमिलर भी हो सकते हैं, जो जीन्स हैं वो हमारे सिमिलर भी हो सकते हैं और डिसिमिलर भी हो सकते हैं। तो होता क्या है, कभी-कभी ये जीन्स में मॉडिफिकेशंस आ जाते हैं, चेंजेस आ जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास बेटा ये जीन्स है capital T and small T. बेटा ये जो जीन्स है एक को हम कहते हैं नॉर्मल जीन्स, क्या बेटा? This is the normal gene and this one is the abnormal genes. क्यों बेटा एबनॉर्मल क्यों कह रहा हूं मैं? बेटा इसलिए कह रहा हूं मे बी पॉसिबल उसमें किसी तरह का कोई चेंज आ जा, आ गया, कभी कोई म्यूटेशन हो गया, या फिर कोई एनवायरमेंटल चेंज आ गया, या कोई हेरिडेटरी चेंज आ गया, या कोई सेक्स लिंक्ड डिजीज आ गई, या कोई, अ, ऑटोसोमल डिजीज आ गई, तो किसी भी टाइप का चेंज अगर उसमें हो जाता है तो बेटा वो अपने डोमिनेंट लॉ को फॉलो नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता? देखो यहाँ पे बेटा जो नॉर्मल जीन है वो क्या करेगा, एक एंजाइम का सीक्रेशन कर रहा है। क्या कर रहा है बेटा? Enzyme secretion. एग्जाम्पल ले लेते हैं बेटा, सपोज करते हैं कि ये नॉर्मल जीन क्या करेगा, एक एंजाइम का सीक्रेशन करा रहा है, तो बेटा एबनॉर्मल जीन क्या करेगा? बेटा एबनॉर्मल जीन की तीन कंडीशंस होएंगी। पहली कंडीशंस क्या होएगी, या तो ये नॉर्मल एंजाइम का सीक्रेशन करेगा, किसी भी एंजाइम का सीक्रेशन करेगा नंबर फर्स्ट, या फिर करेगा तो लेस एफिशिएंट करेगा, करेगा तो लेस एफिशिएंट करेगा। लेस एफिशिएंट का मतलब है कि जितना सीक्रेशन ये एंजाइम कर सकता है, जितना फंक्शनेबल ये एंजाइम हो सकता है, उतना फंक्शनेबल ये एंजाइम नहीं होगा। क्लियर? सेकेंड कंडीशन क्या होगी, मे बी पॉसिबल कि ये किसी भी एंजाइम का सीक्रेशन ना करे, या फिर एंजाइम का सीक्रेशन कर भी रहा है तो वो एंजाइम फंक्शनेबल ना हो। ठीक है, तो सेकंड कंडीशन ये आ जाती है कि भाई एंजाइम का सीक्रेशन तो कर रहा है लेकिन वो कैसा है, नॉन फंक्शनल है। कैसा बेटा? Non functional. थर्ड कंडीशन ये आ जाती है कि वो कोई भी एंजाइम का सीक्रेशन नहीं कर रहा है, no enzyme secretion at all, no enzyme secretion at all. बेटा ये नॉर्मल जीन एंजाइम का सीक्रेशन कर रहा है। अब सपोज करते हैं कि ये जो एंजाइम का सीक्रेशन नॉर्मल जीन्स कर रहा है ये किसी इंफॉर्मेशन को कैरी करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जैसे कि मैंने अभी यहां बताया कि जितने भी डिप्लॉइड organism होते हैं उनमें जो इंफॉर्मेशन जाती है not only in diploid organism बल्कि हैप्लॉइड में भी यही कंडीशन है। इंफॉर्मेशन को कैरी कौन करता है बेटा? जीन्स। और ये जीन्स जो है हमारे दो तरह के हैं, एक नॉर्मल और एक एबनॉर्मल। एबनॉर्मल क्यों है बेटा? Due to some changes, due to सम चेंजेस, कोई चेंज होने की वजह से इसमें एबनॉर्मेलिटीज आ जाती है। और वो चेंजेस बेटा क्या हो सकते हैं, मे बी पॉसिबल वो कोई म्यूटेशन हो जाए। म्यूटेशन का मतलब क्या होता है? A sudden change in the genetic material of any individual organism. किसी भी इंडिविजुअल organism के जेनेटिक मटेरियल में ऑल ऑफ सडन जब कोई भी चेंज आ जाता है तो उसको हम म्यूटेशन कहते हैं, ठीक है। तो म्यूटेशन होने की वजह से इसमें एबनॉर्मेलिटीज आ गई। अब बेटा ये जितनी भी चीजें हैं ये नॉर्मली एंजाइम का सिक्रेशन तो कर रही हैं, जैसे कि ये किया, बट ये उतना फंक्शनेबल नहीं होगी जितना ये होती है, राइट। तो अगर हम law of dominance में देखें, law of dominance में बेटा capital T and capital T, बेटा ये नॉर्मली एंजाइम का सिक्रेशन कर रहा है, ये भी नॉर्मली एंजाइम का सिक्रेशन कर रहा है, यहाँ पे जो गैमीट बन रहा है तो ये भी नॉर्मली करेगा। तो यही रीजन है कि ये अपने आप को पूरी तरह से डोमिनेट कर देता है। This is the first case, this is the first case. अगर कोई भी नॉर्मल जीन्स है तो बेटा वो पूरी तरह से अपनी इंफॉर्मेशन को कैरी करेगा। लेकिन अगर हम सेकंड केस में आते हैं तो मे बी पॉसिबल कि यहाँ पे जो सेकंड वाला हमारे पास गैमेट है इसमें नॉर्मल एंजाइम का सिक्रेशन ना हुआ हो, हो सकता है इस गैमेट में कोई चेंज आ गया हो। जब चेंज आ जाएगा तो कंडीशन ये वाली आ जाएगी कि अगर एंजाइम का सिक्रेशन करेगा भी तो वो कैसा होगा, नॉन फंक्शनल होगा, या फिर वो एंजाइम का सिक्रेशन करेगा ही नहीं, ठीक है। अगर एंजाइम का सिक्रेशन नहीं करेगा तब भी वही कंडीशन, और अगर कर रहा है और वो नॉन फंक्शनल है तब भी वही कंडीशन है। तो उस कंडीशन में ये क्या कंप्लीटली डोमिनेंट हो पाएगा? नहीं हो पाएगा बेटा। कंप्लीटली डोमिनेंट तो तब होता जब ये नॉर्मल होता और फंक्शनेबल होता और नॉर्मली किसी भी एंजाइम का सिक्रेशन करता होता, लेकिन ये ऐसा कुछ भी नहीं कर पा रहा है यहाँ पे। तो इसलिए ये कैसा हुआ बेटा, इनकम्प्लीट डोमिनेंट हुआ, मतलब अपनी डोमिनेंसी तो शो कर पा रहा है लेकिन पूरी तरह से शो नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि लेस एफिशिएंट है, नॉन फंक्शनल है, अपना प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पा रहा है। क्लियर? अब यही बात बेटा हम यहां करते हैं। जब यहां हम बात करेंगे बेटा तो ये दोनों के दोनों जीन्स, दोनों के दोनों गैमेट प्रॉपरली अपने अपने अंदर कोई भी चेंज लेके आने की कोशिश नहीं करेंगे। मतलब ये दोनों के दोनों हमारे गैमेट बिल्कुल और बिल्कुल करेक्ट हैं, ट्रू हैं।
इसीलिए बेटा ये भी नॉर्मल एंजाइम का सिक्रेशन करेगा, ये भी नॉर्मली एंजाइम का सिक्रेशन करेगा, और यही रीजन रहेगा कि ये भी डोमिनेंट रहेगा और ये भी डोमिनेंट रहेगा। एंड फाइनली एफ वन जनरेशन में ये अपने दोनों दोनों इफेक्ट शो करेंगे। क्लियर है? तो समझ आ गई बेटा क्या बात होती है। जनरली एंजाइम अगर नॉर्मली हो रहा है, जीन्स हमारा नॉर्मल है, फुल्ली डेवलप्ड है, एंजाइमेटिक सिक्रेशन करा रहा है और ये अपने काम को नॉर्मली कर रहा है, तब तो डोमिनेंट होगा, और अगर ये नहीं करा पा रहा है तो ये कंप्लीटली डोमिनेंट नहीं होगा। क्लियर है बच्चों इतनी बात? अब हम बेटा बात करते हैं Codominance के कुछ एग्जाम्पल्स की। बेटा यहाँ पे हम एग्जाम्पल्स लेते हैं बेटा एबीओ ब्लड ग्रुप, ठीक है, ABO blood group according to the NCERT. बेटा वहां भी हम यही बात करेंगे एबीओ ब्लड ग्रुप क्या होगा, ठीक है। बेटा आज की वीडियो बहुत लंबी हो रही है, इसके आगे का पार्ट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा, तो आज की वीडियो में हम यहीं तक सीखेंगे। तो बेटा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। Okay, thank you so much बच्चों।